नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग atm card रखते हैं और एटीएम से पैसे निकालते हैं तो आपके साथ भी ये मुसीबत हो सकती है जो आज मेरे साथ हो गई। मेरे साथ क्या हुआ, उसका समाधान भी क्या निकला, उसकी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं। तो बड़ी काम की जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट देखना। हुआ क्या, मेरे को कैश की ज़रूरत थी तो मैंने सोचा कि एटीएम से जाके कैश निकाल लेता हूं। तो मैं गया एटीएम पर, मैंने पाँच हज़ार रुपये का कैश विड्रॉ किया। मैंने कैश लिया, जैसे ही एटीएम से बाहर आया मैंने गिने और गिने तो पता चला कि भाई एक नोट कुछ ऐसा निकलता है। मैं स्क्रीन पर वीडियो दिखाता हूं, मैंने उसकी वीडियो भी रिकॉर्ड कर ली थी। ऐसा धुंधला सा नोट निकलता है। अब दिक्कत क्या हुई भाई, ऐसा धुंधला सा नोट निकला तो मैंने एक काम किया, मैंने कहा जो मैंने एटीएम से पैसे निकाले हैं उसके बगल में ही बैंक है उसी एटीएम की। तो मैं तुरंत बैंक में गया, बैंक में जाके मैंने बात की मैनेजर से, तो मैनेजर ने एक दूसरे बंदे के लिए बोल दिया कि इनसे बात कर लो। जब दूसरे बंदे पे गया तो उन्होंने कैशियर का बोल दिया। कैशियर को जाके मैंने बोला कि ऐसे ऐसे अभी आपके एटीएम से पैसे निकाले हैं और इस तरीके का नोट निकल के आ गया है, अब मुझे क्या करना चाहिए। तो कैशियर ने वो नोट ले लिया और उसके बदले दूसरा नोट दे दिया। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे आप लोग ये समझ लीजिए कि आपका अगर एटीएम से या कैसा भी नोट आपके पास है, कटा फटा, इसके अलावा कैसा भी, यानी कि नकली नहीं होना चाहिए, असली होना चाहिए, तो आप उसे किसी भी बैंक से चेंज करा सकती हैं। लेकिन दूसरी स्टोरी सुनाऊंगा तो आप ये सोचोगे कि यार बैंक जो नियम बताती हैं तो कुछ बैंक तो उन नियमों का पालन करती हैं। जैसा ये कंडीशन में मैं बैंक गया, तुरंत उन्होंने बदल के दूसरा नोट दे दिया। लेकिन इसी जगह दूसरी स्टोरी सुनाता हूं। हुआ क्या था कि मैंने अपने दोस्त से कुछ पेमेंट लिया था कैश में, उसमें उस गड्डी में उसने क्या किया था कि एक नोट कटा हुआ रख दिया था या गलती से उस पर रख गया था, वो मेरे पास आया तो उसका कॉर्नर कट रहा था। अब भाई हुआ क्या कि कॉर्नर कट रहा, मैंने अपने दोस्त को फोन किया, उसने बोला कि बैंक से चेंज करा लियो। तो हुआ क्या कि हमारे गांव की साइड एक बैंक है, मैं गांव की साइड गया था, तो मैंने सोचा कि एक बार बैंक में जाके बात कर लेता हूं। तो सीधा मैंने मैनेजर से बात की। जब मैंने मैनेजर को बोला कि इस नोट का बस कॉर्नर कट रहा है, इस वजह से दुकान वाले ले नहीं रहे हैं, तो आप बैंक से चेंज करा दीजिए। तो जो मैनेजर था ना, तो मैनेजर क्लियरली मेरे मुंह पे मना कर दिया कि नहीं ये चेंज नहीं होते, ऐसे चेंज थोड़ी होते हैं, आपने फाड़ा है, आपकी गलती है, हम क्या कर सकते हैं इसमें, यानी कि वो बहानेबाजी लगाने लगा। मैंने कहा सर आप एक बार बात तो करिए, आरबीआई के रूल्स तो ये कहते हैं कि आपका नोट कट जाए, फट जाए, गल जाए, कुछ भी हो जाए तो आप बैंक में जाके चेंज करा सकते हैं। तो बोल रहा कि आपका कि-, आपका कितने का नोट है, तो मैंने बोला कि मेरा 500 का नोट है। तो बोलते हैं कि 500 के नोट के लिए ये रूल नहीं है, बाकी के नोट के लिए ये रूल है। तो मैंने कहा कि कैशियर से एक बार जाके बात कर लेता हूँ, जब बैंक मैनेजर नहीं मान रहा तो शायद कैशियर मान ले। तो कैशियर के पास गया तो उससे मैंने समझाया, मैंने भाई इसे चेंज कर दो, दूसरा दे दो। तो वो भी मानने को तैयार नहीं, आपने फाड़ा है, आपकी जिम्मेदारी है, आपने जिससे लिया है उससे बात करो, यहाँ लेके क्यों आ गए भाई, हम कौन से अपनी जेब से ये पैसे देंगे, ये वो वो भी बातें लगाने लगे।
मैंने उनको भी बोला था कि आरबीआई की गाइडलाइंस है कि नोट फट जाता है तो चेंज कर सकते हैं। तो उन्होंने बोला ये गाइडलाइंस जब आई थी जब 500 का नोट आया भी नहीं था, तो वो गाइडलाइंस पुरानी है। उसके बाद मैंने उसे गाइडलाइंस भी दिखाई थी, तो उसके बाद उसने चेंज तो कर लिया था, लेकिन मैं ये समझ चुका था कि गाँव की साइड किसी की व्यक्ति के पास कटा फटा गला सड़ा नोट होगा तो वो बैंक से नहीं बदलवा पाएगा, क्योंकि हमने तो इतने रूल्स दिखा दिए, गूगल कर दिया, सबको समझा दिया कि ये रूल्स आए हुए हैं, ये रूल्स हैं, तो उन्होंने मान ली हमारी बात बड़ी मुश्किल से। लेकिन गांव वालों की बात वो लोग नहीं मानते होंगे, ये बात मैं अभी भी जानता हूं। तो आप लोगों को क्या करना है, तो आपको सिंपल सा करना क्या है कि आप अगर आपका चक्कर लगता है तो सिटी की साइड कोई भी बैंक हो जहां पे पढ़े लिखे एम्प्लॉय हो बैंक के, उनके पास जाइए, उनके पास जाके आप चेंज करा लीजिए। आपको कभी भी ये टेंशन नहीं लेनी, आपको अपने ही बैंक की ब्रांच से चेंज कराना है। कटे फटे नोट आप किसी भी बैंक से करा सकते हैं, कोई भी ब्रांच हो जिसमें आपका अकाउंट हो या नहीं हो, आप जाके चेंज करा सकते हैं। गांव की साइड दिक्कत आती है और उस दिक्कत के पीछे का रीजन मुझे बाद में पता चला। बाद में जब पता चला, जब मेरा एक फ्रेंड था जो बैंक में ही काम करता है, मैंने उनको फोन करके पूछा कि भाई मेरे साथ ये इशू हो गया, मैं बैंक गया था, बड़ी मुश्किल से नोटों को बदला गया। तो उनसे मैंने पूछा कि ऐसा क्यों होता है, तो उन्होंने बताया था कि जो नोट आप लोग कटे फटे दे के आते हो वो बैंक वाले अपने पास संभाल के रखते हैं। उसके बाद वो एक गड्डी हो जाती है, उसके बाद उस गड्डी को लिफाफे में डाल के आरबीआई को भेजना पड़ता है, एक एप्लीकेशन लिख के पूरा फॉर्म सबमिट करके। उसके बाद नए नोट आरबीआई की तरफ से इशू करके बैंक को दिए जाते हैं। तो ये एक लंबा प्रोसेस होता है। तो जब तक वो पैसे इनको संभाल के रखने पड़ते हैं जो कि कैशियर होता है, तो इसी माता पच्ची से बचने के लिए ये कैशियर मना कर देते हैं गांव की साइड, क्योंकि गांव की साइड इतने ज़्यादा फटे नोट आते तो है नहीं, तो पूरी गड्डी बनाने में छः छः सात सात महीने या साल भर लग जाती है। तो एक एक साल तक आपके नोट संभाल के रखने पड़ते हैं। बहुत बार क्या होता है कि जैसी कंडीशन में नोट व्यक्ति दे के गया है, एक साल के अंदर उनकी हालत उससे भी ज़्यादा खराब हो जाती है, तो कई साल लग जाते हैं। तो इस वजह से बैंक के एम्प्लॉय उन्हें चेंज करने से कतराती हैं। लेकिन अगर आप उन्हें समझाते हो, रिक्वेस्ट करते हो, तो उसके बाद बहुत सारे एम्प्लॉय बैंक के चेंज भी कर देते हैं। तो आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि अगर आपको लगता है कि आप सिटी में नहीं जा सकते हो, गांव में जो बैंक है उनके एम्प्लॉय आपके नोट को चेंज नहीं कर रहे, तो स्क्रीन पर आपको ये नंबर दिया होगा, इस पर आप कॉल कर दीजिए। कॉल करके आप बता देना कि इस बैंक की ब्रांच में हूं मैं और यहाँ पे मैं नोट बदलवाने के लिए आया हूं, लेकिन ये बदलने के लिए तैयार नहीं है। तो आरबीआई से सीधा कॉल आ जाएगा आपके बैंक के मैनेजर के पास और मैनेजर तुरंत आपका नोट चेंज कर देगा। और आप जाके मैनेजर से पहले से प्यार से बात करिए, अगर नहीं मानता तो बोलिए कि मैं देखो आरबीआई के नंबर पर कॉल कर रहा हूं, आप चेंज नहीं कर रहे, आरबीआई का नियम है, फिर वहां से आपके लिए कॉल आएगी तो आपके लिए दिक्कत खड़ी होगी, तो वो अपने आप चेंज कर देगा। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखिए। दूसरी चीज, आप कभी भी एम्प्लॉय से बात मत करिए, बैंक के जो छोटे मोटे एम्प्लॉय हैं या चौकीदार हैं, इन लोगों से बात मत करिए, आप सीधा बैंक के मैनेजर से जाके बात करिए, मैनेजर आपकी इस समस्या का सॉल्यूशन जरूर देगा। दूसरा, अगर बैंक के मैनेजर नहीं है, बिजी है, तो सीधा कैशियर से जाके बात करिए, कैशियर भी आपकी इस समस्या को सॉल्व कर देगा।
और इस जानकारी को अपने तक सीमित मत रखिए, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जानकारी हासिल हो पाए। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।